दर्शकों का सबसे फेवरेट शो अनुपमा इन दिनों अपने नए नए ट्विस्च के लिए काफी चर्चा में बना हुआ है जहां सीरियल में काव्या वनराज के घर को छोड़ कर चली गई है वही वनराज फिर से बड़ा आदमी बनने की चाह में अनुच की बहन मालविका के करीब आकर उसकी प्रॉपर्टी हडपना चाता है तो वही अनुपमा वनराज के बुरे इरादों को जानकर उसे रोकती है इन सब ड्रामा के चलते जल्द ही शो में मकर सकरांती इस्पेशल एपिसोड देखने को मिलने वाला है जिसकी कुछ अंसीन तस्वीरे शो के स्टार्स ने अपने अपने सोशल मीडिया पर अपने फैंस के साथ साज़ा की तो वहीं शुधानशु पांडे मदालसा शर्मा अंगा भोसले अलपना भुज ने भी अपनी अपनी खूबसूरत सी तस्वीरे अपने फैंस के साथ साज़ा करते हुए उन्हें मकर सकरांती की धेड़ सारी शुपकामनाएं दी तो वहीं मकर सकरांती के स्पेशल एपिसोड की शूटिंग करते समय शो के सभी सितारों ने इस फैस्टिवल को काफी इंजोई किया शू में बाका किरदार निभाने वाली अलपना भुज ने कहा यदि पतंग हलकी हो तो उड़ान उची होगी सबको मकर सकरांती की धेर सारी शुपकामनाएं वहीं शुदान शुपांडे अंगा भोसले और मदालस शर्मा पतंग के साथ क्यूट से अंदाज में मस्ती करते हुए नजर आए तो वहीं शुप में मालविका का किरदार निभाने वाली अनेरी वजानी भी एक बहुत ही खुबसूरत से गेट अप में नजर आई जिसमें उन्होंने एक बहुत ही प्यारी सी पिंक कलर की साड़ी पहन रखी है और अपने सिर पर पल्लू ले रखा है वहीं अनेरी वजानी ने शुप में बागा करदार निभाने वाली अलपना बुज और तोशू यानी की आशिश मलवुत्रा के साथ उनकी शादी के बारे में बात की अनुच कपाडिया का रोल निभाने वाले एक्टर गोरव खन्ना ने भी पारस कलनावत के साथ एक अपना बड़ा ही फनी वीडियो पोस्ट किया जिसमें वह कार्टूम्स की तरह नजर आ रहे हैं और इसी अंदाज में उन्होंने अपने फैंस को मकर सक्रांती की शुप का इन सब अंसीन तस्वीरों और वीडियो को देख कर शो के दर्शक आने वाले एपिसोड का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं तो दोस्तों आपको अनुपमा सीरियल में मकर सक्रांती और लोहरी का सेलिब्रेशन कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और इसी हमारी चैनल तेली एंड इन सिने वंड को थेंक यू स्वीडियो यहें मरे मोस्ट हैंजम थे सेत यहे तो थे चेश्मेराओ लूता कमांव पर्स्टाइए